भारत की प्रगती का एक स्वप्न आज जापान के सयोग से साकार होने जा रहा है। एक प्रशिक्षण केंद्र का निर्माण जहां 4,000 से अधिक कर्मचारियों को नई तक्नीकी का प्रशिक्षण दिया जाएगा। और फिर नदी, सड़क और रेल लाइन्स को पार करते हुए कई पुलों का निर्माण होगा। इस परियोजना के निर्माण में 20,000 से अधिक ल प्रशिक्षण को बढ़ावा देते हुए आगे बढ़ेगा ये रेल मार्क। जापान के तक्नीकी सहयोग से बनी ये रेल अतुल्निय होगी। इस उचगती के रेल के आने से राष्ट्र की उन्नती होगी वह नवभारत का निर्माण होगा। एतिहासिक साबरमती स्टेशन का नवीनी करण होगा जो इस परियोजना का आरम स्थल है। 320 किलोमेटर प्रती घंटे की गती से चलने वाली इस ट्रेन की अंतर राष्ट्रिय मानुकों के अनुसार सखन जाच होगी। मुंबई टर्मिनल से एहमदबाद के 8 घंटे के सफर को मातर दो घंटे में तै करेगी ये हाइस्पीड रेल। सालाना 1.5 करोड यात्री इस से लाभानवित होंगे वह भारत का नाम उचगती रेल के आधुनिक तक्नीकी का सफल उप्योग करने वाले राष्टों की शेणी में अंकित हो जाएगा। और इस प्रकार संकल्प से संब्रिद्धी की ये गौरव्यात्रा पूरी होगी।